हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल PANKHMORE में। उम्मीद है आपने पिछली वीडियो ज़रूर देखी होगी और आपके कमेंट्स पढ़ के अच्छा लगता है कि जब आप कमेंट्स करते हैं और मन करता है कि और भी वीडियो बनाई जाए आपके लिए अच्छी अच्छी। <clears throat> तो आज हम महापाषाण के महापाषाण काल के बारे में देखें कि अब महापाषाण काल में हमने पढ़ना क्या है। बेसिकली मैंने पिछली वीडियो में आपके लिए हिस्ट्री का संपूर्ण सिलेबस दिखाया था कि हिस्ट्री के सिलेबस में हमें पढ़ना क्या है और कहाँ पे क्या पढ़ना है। और आज की इस वीडियो में हम देखेंगे, और इससे पिछली वीडियो में मैंने पाषाण काल को पढ़ाया था कि पाषाण काल से किस तरीके से क्वेश्चन बनते हैं, क्या-क्या क्वेश्चन बनते हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो मैं उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा और आप देख लीजिएगा उसको। आज हम इस वीडियो में महापाषाण काल के बारे में पढ़ेंगे। ये दोस्तों एक माइनर सा टॉपिक है जिससे कभी कभार पीसीएस वगैरह में क्वेश्चन बनते हैं। मैंने सोचा कि कोई ना कोई भी पॉइंट आपके लिए छोड़ा ना जाए जिससे आपको कोई भी पॉइंट पॉइंट छूटे आपका। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। उम्मीद है आप इस वीडियो को जरूर देखेंगे और ढेर सारा प्यार देंगे। अपनी पढ़ाई को भी निरंतर करते रहिएगा, क्योंकि निरंतरता ही एक ऐसा मंत्र है, ऐसा सूत्र है जो हमें सफलता की ओर ले जाएगा। और यकीन मानिए दोस्तों, एक दिन आप, मैं, हम सब निरंतरता का ही बल पे अपने बिल्कुल लगे रहेंगे जब हम, तो ज़रूर सफल हो पाएंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो आज हम देखेंगे महापाषाण काल। महापाषाण काल क्या होता है सबसे पहले देख लेते हैं। बेसिकली महापाषाण काल जैसे कि शब्द से ही स्पष्ट है, megalithic period. मेगा मतलब बड़े और लिथिक मतलब पत्थर। महापाषाण काल यानी कि महा यानी बड़े पत्थरों का जो काल रहा है उसे महापाषाण काल कहते हैं। जैसे कि उत्तर भारत में नवपाषाण काल में जब नवपाषाण काल का टाइम पीरियड चल रहा था, तभी दक्षिण भारत में भी महापाषाण काल का टाइम चल रहा था। महापाषाण काल क्या है, जिसकी समस्त जानकारी, जिसकी समस्त जानकारी यानी कि इसकी जो विशेषता है, अधिकांश जानकारी पत्थर की कब्रों से प्राप्त होती है। यानी कि यहाँ की जो कब्रें पाई गई हैं, यहाँ की जो कब्रें पाई गई हैं <clears throat> वो मेनली पत्थरों की बनी होती थी। यानी कि लोगों को कब्रों में जब दफनाया जाता तो क्या किया जाता था, एक ताबूतनुमा आकृति बनाई जाती थी या फिर कोई गोल आकृति बनाई जाती थी पत्थरों से, छोटे-छोटे पत्थरों से, तथा एक बड़े पत्थर के द्वारा उस कब्र को ढक दिया जाता था। तथा इस काल में विभिन्न उपयोग के लिए भी बड़े-बड़े पत्थरों का उपयोग किया गया है। अब देखते हैं हम इसका टाइम पीरियड 1000 बीसी से लेके 1000 एडी तक का जो काल रहा है वो रहा है महापाषाण काल। इसके बाद में धीरे-धीरे संगम युग का हम इतिहास पढ़ना शुरू कर देते हैं। अधिकांश जानकारी इसकी जो मेनली विशेषता है, और UPPSC में यही पूछा गया था कि महापाषाण काल की क्या विशेषता है, तो महापाषाण काल की अधिकांश जानकारी पत्थर की कब्रों से ही प्राप्त होती है। यही इसका क्वेश्चन है जो मेनली रिपीटेडली बनता है। मैंने सोचा कि बता दिया जाए आपको।
अब इसके स्थल जो कभी कभार एग्जाम में पूछे जाते हैं कि स्थल क्या है, इसमें आपको केवल चार ही स्थल याद रखने हैं। नागपुर महाराष्ट्र में स्थल एक, मास्की कर्नाटक में है, और एक नागार्जुन कोंडा जो कि आंध्र प्रदेश में है, और आदि चन्नम अल्लूर जो कि तमिलनाडु में है। आदि चन्नम अल्लूर तमिलनाडु, मास्की जो कि कर्नाटक, नागार्जुन कोंडा आंध्र प्रदेश और नागपुर महाराष्ट्र, यही चार स्थल आपको याद रखने हैं। इसकी विशेषता क्या है कि अधिकांश जानकारी पत्थर की कब्रों से प्राप्त होती है। टाइम पीरियड 1000 बीसी से 1000 एडी के बीच है। महापाषाण काल इसे इंग्लिश में megalithic period कहते हैं, जो कि ग्रीक भाषा का शब्द है। अब हम देखते हैं कि इसके चरणों को, यानी कि किस तरीके से मानव का विकास हुआ, इसके चरणों को हम तीन भागों में बांट के पढ़ते हैं। तो तीन भागों में इसलिए बांटते हैं कि जैसे कि हम पुरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नव पाषाण काल में बांट के पढ़ते हैं किस तरीके से मानव जीवन में सामाजिक, आर्थिक तथा राजनीतिक जीवन में परिवर्तन आया, और इसी तरीके से भी हम महापाषाण काल में देखेंगे किस तरीके से लोगों के जीवन में परिवर्तन आता गया। हम देखते हैं चरण पहला। चरण पहले में जो मानव था, जिस टाइम का मानव था, चरण पहले में जो ताम्र एवं कांस्य औजारों की जानकारी नहीं थी। चरण द्वितीय में ताम्र और ताम्र औजारों का उपयोग आंशिक रूप से शुरू होता है, आंशिक रूप से शुरू होता है। चरण तीन में मानव को ताम्र एवं कांस्य के औजारों में वृद्धि होती है, जो कि हम कांस्य युग का जिस टाइम पर जिस टाइम पे कांस्य युग चल रहा था उसी टाइम पे चरण तृतीय दक्षिण भारत में चल रहा था। अब हम देखते हैं खेतीहर, यानी कि उस टाइम के लोगों का क्या आर्थिक जीवन था, किस तरीके से आर्थिक जीवन था। तो लोग खेतिहर समुदाय था, लेकिन आंशिक रूप से खेती करते थे, लेकिन पशुपालन का महत्व तो ज्यादा था उस टाइम पे। अब हम देखते हैं चरण तीन में कैसे तरह परिवर्तन आया। यहाँ पे लोग जो रहते थे <clears throat> पर्वत घाटियों में रहते थे, यानी कि चारों ओर से पर्वतों का, जो कि दक्षिण भारत एक पठारी एरिया है, काली मिट्टी का जमाव अत्यधिक है, लोग पशुपालन की अधिकता होने के कारण पर्वतीय घाटियों में रहते थे, जहां से उबड़ खाबड़ भूमि होने के लिए उबड़ खाबड़ भूमि जहाँ पे होती थी तथा वहां पे कृषि नहीं कर सकते थे ज़्यादा मात्रा में, और पशु पशुओं के लिए अधिक मात्रा में चारा उपलब्ध होता था। फिर धीरे धीरे इनके रहन में परिवर्तन आया और द्वितीय प्रथम चरण में जो धूसर स्लेटी रंग के मृदभांडों का उपयोग किया गया है। ये भी एक बार क्वेश्चन पूछा गया था कि किस काल में धूसर स्लेटी रंग के मृदभांडों का उपयोग किया गया था, तो चरण पहले में महापाषाण काल में उपयोग किया गया था। अब आते हैं हम चरण दूसरे पे, जिसमें घिरे हुए घिसे हुए घिसे हुए पत्थरों का उपयोग किया जाने लगे था। घिसे हुए पत्थरों का उपयोग किया जाने लगा था। यहाँ पे चरण पहले में जो पत्थर उपयोग किए जाते थे वेडोल आकृति के तथा बगैर घिसे हुए प्राकृतिक रूप से घिसे हुए पत्थर, जो कि नदियों के पानी द्वारा जिन पत्थरों को रगड़ रगड़ के घिस दिया जाता था उनका उपयोग होता था। तथा यहाँ पे जो मानव था, द्वितीय चरण का मानव, वो अपने पत्थरों को स्वयं घिस के तथा फलकनुमा आकृति में तेज धार के पत्थर बनाता था। यहाँ पे मैंने बताया कि ताम्र औजारों का उपयोग आंशिक रूप से होता है, लोग नदी घाटी में रहने आने लगे थे।
धीरे धीरे प्रकृति में परिवर्तन होता है। लोग पर्वतीय एरिया को छोड़ के नदियों घाटी में जहाँ पे जलोढ़ मात्रा में यानी कि जलोढ़ मृदा के अत्यधिक जमा होने के कारण वहाँ पे कृषि का महत्व धीरे धीरे बढ़ना शुरू होता है। चरण तीन में हम देखते हैं कि ताम्र एवं कांस्य का औजारों में अत्यधिक वृद्धि होती है। कृषि कार्य का भी महत्व बढ़ता है, चूंकि लोग नदी घाटियों में यानी कि काली मृदा जो नदी घाटियों में पाई जाती थी, कुछ मात्रा में जो नदी घाटी होती थी वहाँ पर जलोढ़ मृदा भी पाई जाती थी और कृषि का महत्व बढ़ा और लोगों द्वारा जो कृषि का उत्पादन किया गया सर्वप्रथम महापाषाण काल में वो बाजरा और दालें ही थीं। अब हम देखते हैं कि लोगों का इस काल में सामाजिक, आर्थिक, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक तथा धार्मिक जीवन कैसा था। सामाजिक जीवन की अगर हम बात करते हैं तो समाज में लोगों का धीरे धीरे समाज में परिवर्तन आया। पहले लोग पूर्णतः प्रकृति पर निर्भर थे तथा धीरे धीरे समाजों में यानी कि <clears throat> सामाजिक जीवन का धीरे धीरे परिवर्तित होता है और लोगों में सामाजिक जीवन सामाजिक जीवन मिलजुल के रहने की भावना का भी धीरे धीरे विकास होता है। और लोग यहाँ पे पच्चीस पचास लोगों के पच्चीस से पचास लोगों के झुंडों में रहा करते थे, झुंडों में रहा करते थे। यही झुंड मिलके अलग अलग संस्कृतियों के नाम से जाने जाते हैं। यही झुंड मिलके अलग अलग संस्कृतियों के नाम से जाने जाते हैं, जिन्हें हम ताम्रपाषाण काल में संस्कृति के नाम से जानते हैं। तथा अगले हम वीडियो में देखेंगे किस तरीके से यही झुंड मिलकर ताम्रपाषाण कालीन संस्कृति में बदल जाते हैं। अब आते हैं आर्थिक जीवन। आर्थिक जीवन कैसा था? जैसे कि हमने पिछली वीडियो में देखा कि पहले जो मानव था पशुपालन ज्यादा करता था और लेकिन आंशिक कृषि कम करता था। धीरे धीरे कृषि का महत्व बढ़ा तथा पशुपालन का महत्व घटता गया। कृषि का महत्व बढ़ा, पशुपालन का महत्व घटता गया तथा आवागमन के भी साधनों का विकास हुआ और व्यापार यानी कि आर्थिक जीवन में भी वृद्धि हुई। अब हम देखते हैं राजनीतिक जीवन। उस उस टाइम के मानव का कोई स्पष्ट राजनीति राजनीतिक जीवन का कोई साक्ष्य नहीं मिलते हैं। मैंने पहले भी बताया कि जो आंशिक जानकारी जो प्राप्त होती है कब्रों से मिले कुछ उपकरणों, क्योंकि कब्रों में ही लोगों के साथ में उनके गले में कुछ मालाएं पहना के, कुछ उनके खाने पीने के सामान रख के, इसी के आधार पर अनुमान इतिहासकारों द्वारा अनुमान लगाया जाता है। अधिकांश जानकारी पत्थरों से ही प्राप्त होती है, यही आपका मुख्य फोकस है बस। हम देखते हैं धार्मिक जीवन। धार्मिक जीवन क्या था? यानी कि कब्रों के हिसाब से लोगों में कर्मकांडों की भावना कुछ हद तक थी, यानी कि जादू टोना इसमें विश्वास करते थे लेकिन कम मात्रा में विश्वास करते थे। और धार्मिक जीवन में यहाँ पे जो मिला है तो सांड को सांड को अधिक मात्रा में मिले जाने के कारण धार्मिक पशु माना जाता है। ये एक आंशिक टॉपिक है, मैंने आपको बताने की कोशिश की है कि किस तरह यानी कि दक्षिण भारत में जिस टाइम पीरियड में उत्तर भारत में नवपाषाण काल या फिर पाषाण काल चल रहा था, उसी टाइम पीरियड में दक्षिण भारत में महापाषाण काल चल रहा था। महापाषाण काल क्या है तथा इसकी विशेषता क्या, अधिकांश जानकारी पत्थरों की कब्रों से प्राप्त होती है और यहाँ पे बड़ी आकृति के पत्थरों का उपयोग किया गया था। तो धन्यवाद दोस्तों, उम्मीद है आपको ये वीडियो जरूर पसंद आएगा।
और इसी तरह आप अपने वीडियो में कमेंट्स करते जाइएगा और मैं जो कुछ भी गलतियां आपको।
उसे कमेंट्स में बताइएगा ताकि मैं धीरे धीरे उनमें सुधार कर सकूं। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। अपनी पढ़ाई को जारी रखिएगा। जय हिंद।